अस्सलाम वालेकुम this is Bilal from videowaliSarkar और आज की इस वीडियो के अंदर जो प्रोडक्ट मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जिसको मैं कैटेगरी डिफाइनिंग प्रोडक्ट कहता हूँ और ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जिसको मुझे रिव्यू करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है, क्योंकि जब भी कोई ऐसी प्रोडक्ट आती है जिसके अंदर कोई नया फीचर आता है तो जनरली मेरी कोशिश ये होती है कि उस प्रोडक्ट को ज़रा ज़्यादा टाइम दिया जाए ताकि मैं आप लोगों को उसके रिलेटेड जो बेहतर इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड कर सकूं। और यही वजह है कि हमेशा जब भी कैटेगरी डिफाइनिंग प्रोडक्ट आती है तो जनरली उसके मेरे जो रिव्यूज़ होते हैं वो थोड़े लेट आ रहे होते हैं। जो प्रोडक्ट आज हमारे पास आई है उसका नाम है realme buds air pro और ये जो प्रोडक्ट है ये पाकिस्तानी मार्केट की I guess किसी भी टॉप एंड ब्रांड की तरफ से आने वाली सबसे सस्ती प्रोडक्ट है इस पॉइंट पर, जो कि Active Noise Cancellation लेकर आती है। Active Noise Cancellation हमें जनरली पहले बड़े हेडफोन्स में देखने को मिला करती थी, उसके बाद जो हायर एंड ईयरबड्स थे उनके अंदर भी आनी शुरू हो गई। जिस तरह अगर आप एप्पल वाली साइड पे बात करते हैं तो एप्पल के एयरपॉड्स प्रो भी इसको सपोर्ट करते हैं। कुछ टाइम पहले मैंने सोनी के एक्स एम फोर्स को भी यहाँ पर रिव्यू किया था, जो कि अगेन एक ईयरबड्स हैं और उनके अंदर भी Active Noise Cancellation आती है। लेकिन ये दोनों प्रोडक्ट्स जो थी ये तकरीबन चालीस पचास हज़ार की रेंज की प्रोडक्ट्स थी। आ, लेकिन यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट इन क्वेश्चन है इसका नाम है realme buds air pro और रियलमी का जिस तरह पहले भी रहा है कि ये लोग बजट रेंज के अंदर प्रोडक्ट्स को लॉन्च करते हैं, तो इसका जो प्राइस टैग है वो 13,999 है, जो कि एक ईयरफोन के हिसाब से ज़्यादा है, लेकिन जो ये फीचर प्रोवाइड कर रहा है वो इस प्राइस कैटेगरी में हमें देखने को नहीं मिलता। तो उस हिसाब से ये इस फीचर की तरफ से बजट कैटेगरी में आ जाते हैं। मैं इसको पहले से unbox कर चुका हूँ इस चैनल के ऊपर, लेकिन मैं फिर भी आपको एक अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपको जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो मिल सके। Active Noise Cancellation यहाँ पर मौजूद है, जिसके ऊपर हम बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। 94 मिली सेकेंड का सुपर लो लेटेंसी मोड यहाँ पर अवेलेबल है। तो बेसिकली रियलमी के ईयरबड्स के अंदर एक गेमिंग मोड दिया जाता है, जिसको जब आप ऑन करते हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन के और आपके ईयरबड के दरमियान में जो ट्रांसमिशन है वो बहुत तेज़ हो जाती है, जिसकी वजह से आपको गेमिंग में जो लैग है वो देखने को नहीं मिलता। ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो कि गेमिंग करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर 25 आवर्स का टोटल प्लेबैक है, जो कि अगर आप Active Noise Cancellation को ऑन करेंगे तो 20 घंटे हो जाएगा, क्योंकि वो भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा पावर लेते हैं। यहाँ पर 10 नैनोमीटर के बेस ड्राइवर्स लगाए गए हैं, तो जो ईयरबड्स हैं वो 10 नैनोमीटर के स्पीकर्स के साथ आ रहे हैं। ट्रांसपेरेंसी मोड यहाँ पर दिया गया है और ड्यूअल माइक अवेलेबल है। मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ और अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस क्योंकि मैं बता चुका हूँ कि पहले हो चुका है, तो आप में से कुछ लोग इससे शायद वाकिफ़ भी हों। इसको मैं तकरीबन दो हफ्ते से इस्तेमाल भी करता रहा हूँ। यहाँ पर आपको एक वेयरिंग गाइड देखने को मिल जाता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि नॉर्मल ईयरबड्स के अंदर अगर आपका साइज़ फिट हो गया है तो ठीक होता है। यहाँ पर ज़रूरी है कि आपके कानों के अंदर जो ईयरबड है वो अच्छी सील बनाए, तो अगर आपको हल्की सी भी फिटिंग में फ़र्क फील होता है तो यहाँ पर आपके पास चार साइजेस अवेलेबल हैं, आपने उसको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है क्योंकि जो आपकी वेयरिंग है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Active Noise Cancellation के काम के लिए। इसके अलावा आपको एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है जो कि बॉक्स के अंदर ही अवेलेबल है। अदर देन that आपको यहाँ पर आपके ईयरबड्स देखने को मिल रहे हैं और ये जो ईयरबड्स हैं ये मैं पहले से इस्तेमाल कर चुका हूँ तो आपको शायद इनके ऊपर हल्के फुल्के स्क्रैचेस वगैरह भी नज़र आ जाएँ, लेकिन ये ब्लैक कलर के अंदर अवेलेबल हैं और क्योंकि इनको भी होजे लेवन ने डिज़ाइन किया है तो ये भी बहुत ज़्यादा कर्वेचर के साथ आते हैं। अदर देन that box में आपको एक छोटा सा और बॉक्स देखने को मिल जाता है जिसमें लिखा हुआ है नॉइज़ ऑफ गेम ऑन, और इसके अंदर आपको जो एक्सेसरीज़ देखने को मिलती हैं उनमें आपकी एक वायर है जो कि यूएसबी टाइप सी वाली है और येलो कलर के अंदर है जो कि रियलमी का कलर है, और उसके अलावा ईयर टिप्स देखने को मिल जाती हैं। आ, मैं वैसे बाय the way ये पहले ईयरबड्स हैं जिनमें मैंने ख़ुद ईयर टिप्स को चेंज किया है, वरना जनरली जो कंपनी की तरफ से लगा कर आते हैं मुझे वही काफ़ी अच्छी तरह से फिट आ जाते हैं, लेकिन इस केस के अंदर आ, मुझे ईयरबड्स जो थे वो चेंज करने पड़े बिकॉज आपको Active Noise Cancellation के लिए जो एक्यूरेट फिट है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपको आ, जो है वो Active Noise Cancellation की जो फैसिलिटी है वो ठीक तरह से नहीं मिलेगी। और ये जो ईयरबड्स हैं ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। अब अगर हम ईयरफोन्स के ऊपर आ जाएं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके डिज़ाइन की। यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो काफ़ी डिसेंट है और इस बार देखने से नहीं लगता कि एप्पल से किसी भी तरह से इंस्पिरेशन ली गई हो, ये एंटायरली नए डिज़ाइन में आते हैं। तो रियलमी के जो एयरबड्स नियो थे ये उनसे काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन में आ रहे हैं। नीचे वाली साइड पर आपको टाइप सी की पोर्ट देखने को मिल जाती है, आगे वाली साइड पर एक एलईडी इंडिकेटर मौजूद है और इनका जो डिज़ाइन है वो देखने में काफ़ी खूबसूरत है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब आप इसको कान में लगाते हैं तो ये देखने में अच्छा लगता है, जो कि ज़्यादातर ईयरबड्स के बारे में कहना पॉसिबल नहीं होता। आपको ये ब्लैक कलर में देखने को मिल जाते हैं और ये विंग टिप डिज़ाइन में आते हैं, तो आपको यहाँ पर जो माइक्स हैं उनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है और ओवरऑल जो केस की क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी डिसेंट लगी है। As far as the fit is concern, तो जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि आपको इनको अपने हिसाब से फिट करना पड़ेगा और मैंने भी इनको किया है, लेकिन एक दफ़ा जब आप इनको फिट कर लेते हैं तो इनको ऑन किए बगैर भी इनकी जो फिट है वो बहुत ज़्यादा है और आपको बाहर का जो शोर है वो नहीं आता। आ, अभी मैंने इनको ऑन नहीं किया लेकिन फिर भी मुझे बाहर का जो शोर है वो नहीं आ रहा, क्योंकि इनकी जो अपनी सील है, जो पैसिव सील है वो भी काफ़ी अच्छी है। मोबाइल फ़ोन के साथ अगर आप इनको पेयर करते हैं तो ये एंड्रॉयड और आईफोन दोनों के साथ पेयर हो जाते हैं। एंड्रॉयड वाली साइड पर इसकी सॉफ्टवेयर अवेलेबल है जिसका नाम रियलमी लिंक है, लेकिन मैं इसको ज़्यादातर केसेस में अपने आईफोन के साथ यूज़ करता रहा हूँ। लेकिन इसके जितने भी मोड्स हैं वो आईफोन के साथ भी काम कर जाते हैं, तो आपको मोड्स ऑन करने के लिए ऐप की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको एक एंड्रॉयड फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी। मैं जल्दी से इसको पेयर करता हूँ और उसके बाद मिलते हैं। ओके, तो फाइनली मैंने यहाँ पर इन ईयरबड्स को अपने मोबाइल फ़ोन के साथ पेयर कर लिया है और इन ईयरबड्स के सेटिंग मेन्यू के अंदर आपको इतने ज़्यादा मोड्स देखने को मिल जाते हैं कि मैं एक एक को एक्सप्लेन करूंगा। बेसिकली सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपने यहाँ पर अपनी जो रियलमी लिंक की ऐप है, अगर आपने पहले से डाउनलोड की हुई है तो उसको अपडेट करना है, क्योंकि ये इतने लेटेस्ट हैं कि पुरानी ऐप में इसकी जो फैसिलिटी है वो अवेलेबल नहीं है। खैर, सबसे पहली सेटिंग जो कि आपको देखने को मिलती है वो तो बेसिकली आपकी बैटरी इंडिकेटर्स हैं, जहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है कि आपके मोबाइल फ़ोन के साथ ये जो कनेक्टेड ईयरबड्स हैं इनमें इन बड्स की क्या बैटरी लाइफ है और उसके अलावा जो आपका केस है वो कितना परसेंट चार्ज है। तो आप देख सकते हैं मेरे जो बड्स हैं वो हंड्रेड परसेंट पे हैं और जो ये केस की चार्जिंग है वो 40 परसेंट के ऊपर है। अगला फीचर जो कि यहाँ पर मौजूद है वो नॉइज़ कैंसिलेशन है और ये इस ईयरबड का सबसे बड़ा फीचर है। बेसिकली इस ईयरबड के अंदर तीन मोड दिए गए हैं। पहला मोड तो जनरल का मोड है जो आपको नॉर्मली किसी भी ईयरबड में देखने को मिल जाता है और जनरल मोड पे अगर आप इसको रखेंगे तो ये एक नॉर्मल ईयरबड की तरह परफॉर्म करेगा। नॉइज़ कैंसिलेशन को अगर ऑफ आप ऑन करते हैं तो ये अपने जो माइक्स हैं ये उनको ऑन करेगा और ऑटोमेटिकली जो बाहर से आने वाला शोर है उसके ऑपोजिट में एक एंटी नॉइज़ क्रिएट करेगा, जिसकी वजह से आपको बाहर का शोर नहीं आएगा। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे आपको फ़र्क फील होगा कि बाहर का जो शोर है वो कम हो गया, आपको ऐसा फील होगा कि हर चीज़ बस एक वैक्यूम में आ गई है। और ये जो अगर आपने पहले नॉइज़ कैंसिलेशन यूज़ की हो तो उसी तरह का एक्सपीरियंस है। यहाँ पर मैं ये चीज़ ज़रूर क्लियर कर दूँ कि अगर आप बहुत महंगे ईयरबड्स की बात करते हैं तो इसकी जो नॉइज़ कैंसिलेशन है उसके बराबर नहीं है, ये अभी भी काफ़ी इम्प्रूव हो सकती है, लेकिन इस प्राइस कैटेगरी में आपको नॉइज़ कैंसिलेशन जनरली मिलती ही नहीं है, तो उस हिसाब से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा मोड काफ़ी इंटरेस्टिंग है जो कि अगेन आपको महंगे हेडफोन्स में देखने को मिलता है और इसका नाम है ट्रांसपेरेंसी मोड। इस मोड के अंदर क्या होगा कि जब आप इन ईयरबड्स को लगाएंगे तो इसके जो माइक्स हैं वो बाहर की जो भी आवाज़ें हैं उनमें से जो इंसानों की आवाज़ें हैं या जो हॉर्न वगैरह हैं उनको सुनेंगे और उनको एम्पलीफाई करके आपको सुनाई कराएंगे। तो उससे ये फ़ायदा होगा कि अगर आपका कोई दोस्त बोल रहा है तो जितनी आपको नॉर्मल एक ईयरबड लगाकर उसकी आवाज़ आती है उससे ज़्यादा आपको उसकी आवाज़ आएगी। और इसका एडवांटेज तब होगा कि लेट से आप कहीं पर ट्रैवल कर रहे हैं और आपके दोस्त इर्द गिर्द हैं और आप म्यूज़िक सुन रहे हैं, तो अगर वो बोलते हैं तो ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करेगा और उनका साउंड ज़रा ज़्यादा आपको प्रोवाइड करेगा, जिसकी वजह से आपको ये मसला नहीं होगा कि आपको हर बार ऐसे करके उतारना नहीं पड़ेगा, आ, आपको जो उनकी आवाज़ है वो आपके कानों में ही आ जाएगी और ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट भी कर सकता है। बाय the way, जहाँ तक बात है इसको उतारने और लगाने की, तो इनके अंदर स्मार्ट वियर डिटेक्शन भी अवेलेबल है, जिसका मतलब ये है कि अगर आप इनको अपने कान से निकालते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जो म्यूज़िक है उसको पॉज कर देते हैं, और अगर आप आपको अपने कान में इसको दोबारा लगाते हैं तो ये म्यूज़िक को दोबारा ऑन भी कर देते हैं। और यहाँ पर जो सेंसर्स हैं वो basically touch based adaptive sensors हैं, तो ये ये भी डिटेक्ट कर लेता है कि आपने इसको किस एंगल पे लगाया हुआ है और उसके हिसाब से भी थोड़ा सा एडजस्ट हो जाता है। फाइनली अगर आप बात करते हैं इसकी ऐप की, तो इसके अंदर कुछ और मोड्स भी दिए गए हैं, जिसके अंदर गेमिंग मोड अवेलेबल है, जिसके बारे में पहले बात कर चुका हूँ। वॉल्यूम एनहेंसर अवेलेबल है, जो कि अगर आप कोई ऐसा म्यूज़िक सुन रहे हैं जिसकी आवाज़ कम है तो उस टाइम पर यूज़ होगा, लेकिन अगर आप कोई लेटेस्ट म्यूज़िक सुन रहे हैं तो I would not recommend this because ये बहुत ज़्यादा आवाज़ बढ़ा देता है। बेस बूस्ट मोड भी दिया गया है, तो अगर आपको ज़्यादा बेस चाहिए आप इसको ऑन कर सकते हैं, और ये मोड काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है। फाइनली यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं वो बेसिकली आपके टच कंट्रोल की ऑप्शन है, तो आप इसके टच के ऊपर क्या करना चाहते हैं आप उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर आपको चाहिए कि आप डबल टैप के ऊपर म्यूज़िक को पॉज करें या प्ले करें तो आप कर सकते हैं। अगर आपने डबल टैप पे सीरी को कॉल करना है या आपने गूगल असिस्टेंट को कॉल करना है तो उसकी फैसिलिटी भी अवेलेबल है, और ये सब कुछ आप इसकी ऐप के थ्रू कर सकते हैं। और इसकी जो अपडेट्स हैं वो भी आप ऐप के थ्रू फर्मवेयर अपडेट्स में लेकर आ सकते हैं। तो इन फ्यूचर अगर रियलमी चाहे तो वो इनकी जो ऑडियो क्वालिटी है उसको और ज़्यादा बेटर बना सकता है। यहाँ पर इन ईयरबड्स को क्योंकि मैं पिछले दो हफ्ते से इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं आपको इनकी साउंड क्वालिटी के बारे में एक मुकम्मल रिव्यू प्रोवाइड कर सकता हूँ, जो कि जनरली मैं अपनी अनबॉक्सिंग्स में नहीं करता।
इनकी जो साउंड क्वालिटी है उसने मुझे सीरियसली सरप्राइज़ किया है और इवन अगर आप नॉइज़ कैंसलेशन वाली चीज़ को बिल्कुल साइड पे कर देते हैं तब भी इनकी जो साउंड क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लगी है। और अगर आप इनको हायर एंड ईयरबड्स के साथ कंपेयर करते हैं तब भी इनकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी डिसेंट है और 10 नैनोमीटर के जो बेस ड्राइवर्स हैं वो वाकई ही बेस क्रिएट करते हैं और ये एक बहुत ज़्यादा फुल साउंड प्रोवाइड करते हैं और आपको कहीं पर भी ऐसा फील नहीं होता कि सिर्फ आवाज़ बढ़ाई जा रही है, हर चीज़ का जो साउंड है वो बेहतर आता है। स्पेशली जो वोकल्स हैं वो काफ़ी अच्छे आते हैं और लो एंड पे भी ये आपको काफ़ी अच्छा साउंड जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं। इसके अलावा इन ईयरबड्स के साथ आपको I P X four water resistance भी देखने को मिल जाती है, तो अगर ये पानी में आप कहीं पर इस्तेमाल कर लेते हैं, बारिश वगैरह में या जिम में, आपके जो ईयरबड्स हैं वो I P X four water resistance भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा एक और फीचर जो कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था रियलमी से, वो ये है कि इसके अंदर आपको क्विक चार्ज की भी सपोर्ट देखने को मिल जाती है। तो अगर आप इसको 10 मिनट के लिए चार्ज करते हैं आपको 3 घंटे का जो प्लेबैक टाइम है वो देखने को मिल जाता है, जो कि एक बहुत ज़्यादा बड़ा प्लेबैक टाइम है और ये उस टाइम पे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है जब आपका ईयरबड बिल्कुल डाई आउट किया होता है और आपने कोई जिम जाना है या आपने कहीं मूव आउट करना है, तो उस टाइम पर आप जल्दी से इसके ऊपर केबल लगाएंगे और ये क्विक चार्जिंग को भी सपोर्ट करते हैं। एक फीचर जो कि मेरे हिसाब से इस प्राइस कैटेगरी में इसमें मिसिंग है और जो हमें दूसरे ईयरबड्स में देखने को मिलता है वो वायरलेस चार्जिंग की सपोर्ट है। इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग की सपोर्ट रियलमी ने प्रोवाइड नहीं की और मेरा रियलमी से ये ग्राइप है कि ये एक छोटी सी चीज़ थी और इन ईयरबड्स का जो डिज़ाइन है वो भी वायरलेस चार्जिंग वाला है, तो अगर इसमें प्रोवाइड कर दी जाती तो बेहतर था क्योंकि आप इसके नाम के साथ प्रो लगा रहे थे। इसके अलावा realme air जो ऑफिशियल हैं, जो pakistan में तो लॉन्च नहीं हुए, उनके अंदर भी वायरलेस चार्जिंग अवेलेबल थी, मेरे पास वो भी मौजूद थे, तो वो चीज़ भी है। तो I was expecting कि यहाँ पर जो वायरलेस चार्जिंग की सपोर्ट हो वो अवेलेबल होती, लेकिन नहीं है। फाइनली uh, जो इनका एक फ़ीचर आपके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज वाला सीन करता है वो बेसिकली इसकी कॉल क्वालिटी है, क्योंकि नॉइज़ कैंसलेशन के लिए आपको मल्टीपल माइक्रोफोन्स की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके एक ईयरबड के अंदर आपको दो माइक्स देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ये आपको कॉल के दौरान भी नॉइज़ कैंसलेशन प्रोवाइड करते हैं। तो आपको अगर आप कहीं पे किसी कॉन्सर्ट में भी खड़े होकर इससे कॉल कर रहे हैं ना, तो ये आपकी ऑडियो को काफ़ी अच्छी तरह से डिटेक्ट करके अगले बंदे को आपकी ऑडियो क्रिस्टल क्लियर पहुंचा सकता है और आपको बाहर का शोर भी नहीं आएगा क्योंकि ये Active Noise Cancellation भी सपोर्ट करते हैं। तो आपकी जो कॉल क्वालिटी है वो भी काफ़ी बेहतर रहने वाली है। तो ओवरऑल अगर आप इनके बारे में मेरे ओपिनियन जानना चाहेंगे तो मैं ये कहूँगा कि यार अगर आप इस प्राइस कैटेगरी के अंदर ईयरबड्स लेने के आए हो तो पाकिस्तानी मार्केट के अंदर ये एक बहुत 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 सॉलिड ऑप्शन है, क्योंकि आपको वारंटी भी प्रोवाइड कर रहे हैं और जो ये फीचर्स प्रोवाइड करते हैं वो इस प्राइस कैटेगरी में नहीं मिलते। लेकिन हैविंग सेड that ये एक महंगे ईयरबड्स भी हैं, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि हर एक बंदा बस भाग के इनको ख़रीद ले, लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं तो येस काफ़ी इंजॉयबल एक्सपीरियंस है और आप अगर एक दफ़ा इन पे पैसे खर्चेंगे तो आपके पैसे ज़ाया नहीं होंगे। मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि realme buds air pro के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई ईयरबड्स अगर आप चाहते हैं कि मैं review करूं या आपके फेवरेट रहे हैं तो वो भी मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। चैनल पर नया सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।